नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 27 मई 2020 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर, वार के स्वामी बुधदेव को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज बुधवार है, ज्येष्ठ मास शुक्ल पक्ष की आज पंचमी तिथि है। पुनर्वसु नक्षत्र है जो प्रातःकाल सात बजकर के अट्ठाईस मिनट तक है और इसके पश्चात पुष्य नक्षत्र है। वृद्धि योग बवकरण है। बात हो गई panchang की। चंद्रमा आज कर्क राशि में है और राहुकाल का समय दोपहर 12 बजे से दोपहर एक बजकर के तीस मिनट तक का। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया कार्य राहुकाल में प्रारंभ नहीं करना चाहिए। जन्म कुंडली का तीसरा भाव पराक्रम भाव, इस भाव का कितना महत्व है यह सब आप जानते हैं। इस भाव में शुभ ग्रह की दृष्टि हो, शुभ ग्रह बैठे हो तो क्या प्रभाव मिलता है, यह बात आप पूर्व में जान चुके हैं। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आपकी जन्म कुंडली के तृतीय भाव में अगर पापक ग्रह हो, तृतीय भावपति त्रिक भाव में जाकर के बैठे हो, तृतीय भावपति पापक ग्रह के साथ बैठे हो, तृतीय भाव पाप मध्यत्व में हो, तो क्या प्रभाव बनता है, क्या प्रभाव मिलता है जातक को अपने जीवन काल में। जन्म कुंडली के तृतीय भाव से संबंधित तथ्यों पर चर्चा करेंगे दिव्य महाप्रयोग में। तो दिव्य महाप्रयोग के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। सूर्य और शुक्र युति बनाकर वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं, राहु और बुध युति बनाकर मिथुन राशि में, चंद्रमा कर्क में, तो वहीं धनु राशि में केतु का संचरण जारी है। गुरु और शनि वक्री होकर युति बनाकर मकर राशि में संचरण कर रहे हैं, तो वहीं मंगल कुंभ राशि में संचरण कर रहे हैं। गोचर में चंद्रमा और गुरु आमने सामने बैठकर गज केसरी योग का निर्माण कर रहे हैं, तो वहीं चंद्रमा और शनि के आमने सामने होने से विष योग का भी निर्माण हो रहा है। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं, उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है। यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं।
जन्म कुंडली का तीसरा भाव। प्रिय दर्शकों, वैसे तो राशिफल कोई रोज रोज देखने की चीज नहीं है। आज जिस राशिफल को आपने अपने लिए देख लिया, कल उसका महत्व कुछ भी नहीं रह जाता, वो बिल्कुल महत्वहीन हो जाता है। लेकिन मैं आजकल अपने राशिफल में प्रत्येक भाव से संबंधित तथ्यों की चर्चा कर रहा हूं, जो कि आपके लिए ज्योतिषीय सूत्र के रूप में महत्वपूर्ण है। कल के राशिफल के बारे में जैसा कि मैं बताता रहा हूं, बहुत सारे लोगों को नहीं मिला होगा। कल द्वितीय भाव से संबंधित तथ्यों की मैंने चर्चा की थी। जैसा कि मैंने कहा, राशिफल का महत्व इतना ही है कि आज उसे आप देख लें, कल उसकी कोई आवश्यकता नहीं। फिर भी जब तृतीय भाव को आप देख रहे होंगे तो आपको द्वितीय भाव के बारे में भी जानने की जिज्ञासा होगी। अगर आपने कल का राशिफल यानी द्वितीय भाव में पापग्रह के प्रभाव से द्वितीय भाव के स्वामी त्रिक भाव में जाकर के बैठे तो कैसा प्रभाव उत्पन्न होता है, अगर ये ये वाला विषय नहीं देखा, क्योंकि राशिफल का कोई महत्व नहीं, परंतु ये इतना विषय अगर आपने नहीं देखा और आपको आवश्यकता इसकी पड़ती है, मैं ऊपर लिंक दे दे रहा हूं, लिंक में जाकर के आप इस वीडियो को देख लीजिएगा। जन्म कुंडली का तीसरा भाव। यही एक और बात बता दूं आपको कि अगर आप सभी दर्शकों को राशिफल न मिले तो कम से कम एक बार अपने इनबॉक्स को चेक कर लीजिए या फिर मेरे चैनल के वीडियो वाले सेक्शन में चले जाइए, वहां जाने पर आपको मेरा वीडियो प्राप्त हो जाएगा राशिफल का। जन्म कुंडली का तीसरा भाव महत्वपूर्ण है क्योंकि यह पराक्रम को दर्शाता है। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली के तीसरे भाव का प्रभाव अगर चाहिए तो इसके लिए सबसे ज्यादा जरूरी है आपका लग्न सशक्त हो, लग्न मजबूत हो। बिना लग्न के मजबूत हुए तृतीय भाव का विशेष प्रभाव नहीं लिया जा सकता। क्यों? क्योंकि यह पराक्रम है। पराक्रम करेगा कौन? आप। आप ही अगर सशक्त नहीं है तो पराक्रम भाव लाख मजबूत हो, वो किसी काम का नहीं। एक और बात, जैसे कि शुभ ग्रहों का प्रभाव बाकी के भावों में बहुत अच्छा पड़ता है, लेकिन बात अगर तृतीय भाव की आए तो यह ऐसा भाव है जहां शुभ ग्रह भी बहुत अच्छा फल देते हैं और पापक ग्रह का भी प्रभाव बुरा नहीं होता। उदाहरणार्थ, अगर जन्म कुंडली के आपके तीसरे भाव में पापग्रह जैसे राहु, जैसे शनि, जैसे मंगल, जैसे सूर्य बैठे हैं तो यह अत्यंत श्रेष्ठ है, ये आपके पराक्रम में वृद्धि की सूचना दे रहे हैं। वहीं पराक्रम भाव का मालिक यानी तृतीय भाव का मालिक त्रिक भाव में जाकर के बैठ जाए, छठवें, आठवें, बारहवें बैठ जाए तो यह भी खराब नहीं है, क्योंकि आठवें से आठवां होने के कारण इस भाव की भी गणना कुछ उसी प्रकार होती है, यह भी विपरीत राजयोग बनाने में सहायक होता है। अब विपरीत राजयोग कब बनता है तो ये आप सभी जानते ही हैं कि लग्न मजबूत हो तभी विपरीत राजयोग का प्रभाव मिल सकता है। कहने का तात्पर्य यह है कि पराक्रम भाव में जरूरी नहीं शुभ ग्रह की दृष्टि हो, शुभ ग्रह बैठे हो, निसंदेह यह बहुत अच्छा फल देता है, मैं पूर्व में बता चुका हूं। लेकिन पाप ग्रह भी हो कोई दिक्कत नहीं। अब अगर तृतीय भाव पाप मध्यत्व में आ जाए तब, पाप कर्तरी योग लग जाए तब तो निसंदेह दिक्कत आती है। पाप कर्तरी योग के कारण जातक को एक्स्ट्रा प्रयत्न करना पड़ता है, हर चीज को पाने के लिए एक्स्ट्रा प्रयास करना पड़ता है। बहुत ज्यादा प्रयास जब वो करता है तब जाकर के उसका काम कहीं बन पाता है। वहीं तृतीय भावपति अगर पापग्रह के साथ हो तो अगर वो खुद ही शनि इत्यादि ग्रह हैं तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन अगर गुरु इत्यादि जैसे ग्रह हों, चंद्रमा है पराक्रम के स्वामी, तो उस अवस्था में कहीं ना कहीं आपको एक्स्ट्रा प्रयत्न करना पड़ेगा किसी चीज को पाने के लिए। तृतीय भाव अगर पीड़ित हुआ तो यहां पराक्रम आपको देखिए, चूंकि पराक्रम चाहे आप जितना भी करें, ये तो आप कभी नहीं कहेंगे कि व्यर्थ का परिश्रम हुआ। परिश्रम कभी व्यर्थ का नहीं होता। हो सकता है जो परिश्रम आज आपने की, आज आपने किया किसी चीज को पाने के लिए, वो आपको न प्राप्त हो, लेकिन आपके द्वारा किए गए प्रयत्न से आपको लाभ न भी मिले तो ज्ञान तो अवश्य हो गया होगा, या वो परिश्रम कहीं ना कहीं कभी ना कभी काम आएगा। किया हुआ प्रयत्न कभी व्यर्थ नहीं होता। लेकिन हां, तीसरा भाव छोटे भाई बहनों का है, अगर ये पीड़ित होता है, जैसे यहां पापग्रह की दृष्टि होना, पापग्रह का इस भाव में आकर के बैठना, पाप मध्यत्व में इस भाव को जाना, पाप इसके कारक मंगल हैं, राहु हैं, इन ग्रहों का कहीं ना कहीं प्रभाव, विशेषकर मंगल अगर पीड़ित हो जाए, राहु के साथ संबंध में आ जाए, तो ये छोटे भाई बहनों को कष्ट देने लगता है। तृतीय भाव पाप मध्यत्व में आ जाए तो ये छोटे भाई बहनों को कष्ट देता है, छोटे भाई बहनों की सफलता को बाधित कर देता है। आपके जीवन पर इसका विशेष असर नहीं पड़ेगा, आपके पराक्रम पर कोई असर नहीं, लेकिन रिश्ते को यह अवश्य कमजोर करता है। चलते हैं राशिफल की ओर, बात करेंगे राशियों के क्रम में। पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से चतुर्थ भाव में गोचर कर रहे हैं। हालांकि ये चंद्रमा शनि और गुरु दोनों से दृष्ट हैं, तो गज केसरी भी है, परंतु शनि से दृष्ट होने के कारण विषयोग का भी प्रभाव हो रहा है। हालांकि एक बात बता दूं, कार्यस्थल पर लोग बाग आज से आज आपसे भरपूर प्रभावित होंगे। धन के मामले में आज पूरे दिन कोई ना कोई विचार आपके मन में उत्पन्न होता रहेगा, कहां से व्यवस्था करूं, कैसे परिवार को व्यवस्थित करूं, कैसे परिवार के लिए और अच्छा करूं। हालांकि मिला जुला करके देखा जाए तो उस चिंता में ही सही, परंतु दिन ठीक ठाक है।
परिवार के साथ समय व्यतीत होगा, अगर घर पे हैं तो घर का माहौल भी ठीक ठाक होने वाला है और कार्यस्थल पर हैं तो जरूरत पड़ने पर अपने मन की बात, अपने हित की बात अगर अपने उच्चाधिकारियों से कहना है, संकोच मत करिए, अवश्य कहिए। या परिवार के लिए छुट्टी लेनी है, बिल्कुल संकोच मत लीजिए, छुट्टी ली, छुट्टी कर लीजिए, छुट्टी ले लीजिए। ये उन लोगों के लिए है जो निरंतर कार्यस्थल पर हैं, उनके लिए मैं कह रहा हूं। और व्यापारियों के लिए देखा जाए तो व्यापार से संबंधित अगर कोई विवाद इत्यादि था तो यूं समझ लीजिए कि बातों ही बातों में या आपस में ही उसका निपटारा हो जाएगा। व्यापारियों को एक सलाह दूंगा, आज व्यापार में जीवन साथी की सलाह आपके लिए फायदेमंद होने वाली है। पारिवारिक जीवन बहुत सुखद है, लेकिन अगर कार्यस्थल की टेंशन को आप पारिवारिक जीवन में शामिल करेंगे तो निस्संदेह घर का माहौल खराब होगा। जीवन साथी के साथ अच्छा व्यवहार बनाइए। लव लाइफ में आज जरूर थोड़ा उतार चढ़ाव है और विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में नहीं लगेगा। आज एक्स्ट्रा कुछ इधर उधर की चीजों में ही आपका दिन जाने वाला है। और सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो सेहत के मामले में आज आपको बहुत सावधान रहना है। लापरवाही से भयंकर स्थिति उत्पन्न हो सकती है, किसी बड़े रोग का आप शिकार हो सकते हैं। सो सेहत का आज विशेष ख्याल रखिएगा। गणेश अथर्व शीर्ष का पाठ अवश्य करिएगा। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर बैंगनी और शेयर मार्केट में निवेश करते हैं आज मत कीजिएगा। वृषभ की बात कर लें तो वृषभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? मेहनत और उसका पूरा प्रतिफल। पूर्व से आ रही समस्या अगर कोई थी उसका निपटारा हो जाएगा, निदान हो जाएगा, पुरानी समस्या खत्म हो जाएगी और यूं समझ लीजिए कि कोई बड़ा फायदा आपको मिलने जा रहा है। सोचा हुआ काम भी आज आपका वक्त पर पूरा हो जाएगा। वहीं जो लोग नौकरी पेशा हैं उनके लिए कोई अच्छी खबर मिल सकती है। नौकरी में कोई ना कोई उत्थान या विशेष धनराशि आपको प्राप्त हो, यानी मिला जुला करके देखा जाए तो मैं प्रमोशन शब्द का इस्तेमाल करूंगा, कोई अच्छा ऑफर आपको मिलने वाला है। व्यापारियों के लिए भी दिन बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। वहीं पारिवारिक जायदाद इत्यादि से संबंधित कोई समस्या थी तो उसका कोई स्थायी समाधान आज निकल आएगा। किसी से बिना सोचे समझे अपने मन की बात आज शेयर मत करिएगा, मुश्किल होगी। प्रेम संबंध में आज तनाव की स्थिति दिखाई पड़ रही है और दाम्पत्य जीवन बिल्कुल सुखद है। तो वहीं विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बेहद फायदेमंद है, सफलता दिलाने वाला है। ऑनलाइन परीक्षा इत्यादि कोई है या ऑनलाइन पढ़ाई कर रहे हैं, दिन अच्छा जाएगा। सेहत अच्छी है, सेहत में कहीं कोई परेशानी नहीं। तुलसी का पत्ता अगर हनुमान जी को आप अर्पित करें तो बेहद फायदा हो। लकी अंक आपके लिए तीन और लकी कलर हरा। और शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो विचार करके अवश्य कर सकते हैं। और बात वही मिथुन की कर लें तो जो भी काम आप करने की सोच रहे हैं आज ही आपको करना होगा, कल पर मत टालिए, क्योंकि आज से आप शुरू करेंगे तो उसमें समय लगेगा थोड़ा सा, और समय आपके पक्ष में है, परिस्थिति आपके पक्ष में है, सब कुछ ठीक होगा, इसका लाभ उठाइए। वहीं कार्यस्थल पर है तो आपको विनम्र होना पड़ेगा, सहयोगपूर्ण रवैया बनाना होगा, व्यवहार ऐसा बनाइए कि जरूरत पड़ने पर सबकी आप मदद कर सकें। उच्चाधिकारी आज आपसे पूरी तरह से प्रभावित होंगे, तो वहीं आपकी वाणी भी आज पूरी तरह प्रभावित है। जरूरी जो भी आपके काम है, अपना काम तो आप कर ही लेंगे, औरों का काम भी अपनी वाणी से आप पूरा करा लेंगे। यानी कि देखा जाए तो मिला जुला करके दिन बहुत बढ़िया है। तो वहीं व्यापारियों के लिए देखा जाए तो कोई नई कोई नई योजना बनाने के लिए दिन बहुत बढ़िया है। नई योजना पर काम करिए, आपको उसका लाभ मिलने वाला है।
नौकरी से अगर आप बाहर हैं, यानी नौकरी नहीं है आपके पास, तो आज प्रयत्न करना बहुत बढ़िया होगा। कोई इंटरव्यू इत्यादि अगर आप दें आज, आजकल दो दिन की स्थिति है तो आपको सफलता मिलेगी। विशेष करके आज के दिन रिजल्ट ज्यादा अच्छा दिखाई पड़ रहा है। कहीं भी रहिए, बोलते समय जरा सोच समझ करके बोलिए, फायदा मिलेगा। लव लाइफ में बिल्कुल सब कुछ बढ़िया रहने वाला है। प्रेमी से प्रेम, सहयोग और जरूरत पड़ने पर धन की मदद भी मिल जाएगी। प्रेम संबंध के लिए दिन बहुत बढ़िया, दाम्पत्य जीवन सामान्य और विद्यार्थियों के लिए देखा जाए तो योजनाबद्ध ढंग से पढ़ाई करिए। आज का काम कल पर मत टालिए। अगर आज आपने शुरू सोचा है कि ये इतना पाठ्यक्रम पूरा करना है तो आज ही करिए। आज का दिन बेहद बेहतर है, बहुत बढ़िया है, आज इस दिन को समझिए। और व्यापारियों के लिए भी दिन बहुत बढ़िया है। धन संबंधी अगर कोई मसला है, कोई मामला है जिसमें परेशानी चल रही थी, वो दूर होगी। सेहत के मामले में सावधानी रखनी है, कोई पुराना रोग फिर से परेशान कर सकता है। घर में अगर कोई बुजुर्ग है तो उनकी सेहत का ख्याल रखिएगा। और आज भोलेनाथ के समीप, समीप बैठकर उनको शिव तांडव स्तोत्र का पाठ सुनाइए, इसका फायदा आपको मिलेगा। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए स्काई ब्लू। और शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो विचार करके कर सकते हैं। कर्क की बात कर लें तो आपको विचारधारा अपनी सकारात्मक बनानी होगी। दिन बहुत बढ़िया है। मानसिक अशांति जरूर होगी, याद रखिएगा, लेकिन हर काम बनता चला जाएगा। मन में अशांति स्वाभाविक दिखाई पड़ रही है, लेकिन काम सारे बनेंगे, रास्ते अपने आप साफ होते चले जाएंगे और सफलता की स्थिति तो बन ही रही है। नौकरी करियर को लेकर के अगर आप सकारात्मक विचार शुरू कर दें, नए रास्तों की तलाश थोड़ी तेज कर दें, तो यूं समझ लीजिए सफलता आपको मिलेगी। आज लापरवाही मत करिएगा, आज के दिन को व्यर्थ मत जाने दीजिएगा और दूसरे के भरोसे बैठ करके तो कोई काम नहीं हो सकता। जो भी करना है अपने बदौलत, अपने पुरुषार्थ पर भरोसा करिए। व्यवसायियों के लिए भी आज का दिन ठीक है, कहीं रुका हुआ पैसा है तो मिल जाएगा, आपको लेने के लिए प्रयत्न करना चाहिए। आर्थिक लाभ की स्थिति बन रही है। और जिन लोगों की नौकरी जा चुकी है, नौकरी नहीं है, परेशान है, उनके मन में आज कुछ ना कुछ विचार उत्पन्न होगा, विशेषकर व्यापार इत्यादि को लेकर के। लेकिन एक सलाह देता हूं, व्यापार इत्यादि में पैसा लगाने से पहले परिस्थितियों को पूरी तरह से जांच लीजिएगा, समझ लीजिएगा, परख लीजिएगा और तभी कहीं पैसा लगाइएगा। कोई भी कार्य जल्दबाजी में, उतावलापन में नहीं करना, मुश्किल में पड़ेंगे। शेयर मार्केट में आज निवेश करने की सोच रहे हैं, आज मत करिए। लव लाइफ की बात करूं तो ठीक है, प्रेमी से बातचीत करिए, समय दीजिए, उनकी भावनाओं को समझिए। दाम्पत्य जीवन सामान्य और विद्यार्थियों के लिए समय बहुत बढ़िया है। आज किसी मित्र की सहायता से कोई जरूरी प्रोजेक्ट इत्यादि आपका पूरा हो जाएगा। सेहत पर ध्यान देने की आवश्यकता है, पेट से संबंधित परेशानी हो सकती है, सो पेट का जरा ख्याल रखिए, भोजन समय पर करिए। और आज पक्षियों को प्रातःकाल अन्न जाकर के डाल दीजिएगा, घर के छत पर या कहीं भी जो जगह खाली हो वहां डाल दीजिएगा। लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए आज नारंगी है। और सिंह की बात कर लेते हैं, दिन बिल्कुल सामान्य है, केवल सामान्य नहीं है, कोई बड़ी समस्या भी आपकी सुलझने वाली है।
किसी परेशानी से जूझ रहे थे, कष्ट से जूझ रहे थे, उसका कहीं ना कहीं कोई रास्ता निकल आएगा। तो कार्यस्थल पर आज आपको अपनी प्रतिभा दिखाने का भरपूर मौका मिलेगा। एक बात आपको बता देता हूं कि यह समझ लीजिए यूं कि यह प्रतिभा कुछ इस प्रकार से दिखाना होगा कि लोग आज आपका इस्तेमाल करेंगे। हो सकता है किसी और का काम भी आपको करना पड़े, लेकिन याद रखिएगा कि किया हुआ प्रयत्न कभी व्यर्थ नहीं जाता। मौके का लाभ उठाइए और बॉस की नजरों में अपने आप को ले आइए। छोटी मोटी रुकावटें आती रहेंगी, उनका डटकर सामना करिए, आप आसानी से पार कर लेंगे। आने वाले दिनों को बेहतर बनाने के लिए, अपने आप को सिद्ध करने के लिए यही वो मौका है जहां आप सिद्ध कर दें कि चार आदमी का काम आप आसानी से कर सकते हैं। याद रखिएगा, वक्त के हिसाब से चलने वाला ही सफल होता है। और व्यापारियों के लिए आर्थिक स्थिति अच्छी दिखाई पड़ रही है। अगर नौकरी नहीं है और आप प्रयत्न कर रहे हैं तो आज का दिन व्यर्थ जाने वाला है, काम नहीं बनेगा। एक ही बात कहूंगा, आज अपने काम में किसी तरह की लापरवाही मत बनाइए, लापरवाही मत कीजिए, लापरवाही से नुकसान होने वाला है। किसी को पैसा उधार आज बिल्कुल नहीं देना है। प्रेम संबंध के लिए दिन बढ़िया, जीवन साथी से सहयोग और प्रेम मिलेगा और विद्यार्थियों के लिए दिन बहुत अच्छा है। कम मेहनत में अच्छी सफलता, लेकिन सेहत के मामले में दिन ठीक बिल्कुल नहीं है। जो लोग कार्यस्थल पर उन्हें बहुत सावधान रहना होगा। सेहत के मामले में परेशानी दिखाई पड़ रही है, किसी रोग का शिकार आप हो सकते हैं, सो बहुत सावधान रहिए। और इस समय जिस रोग के लोग शिकार हो रहे हैं उसका तो नाम ही कहना बड़ा मुश्किल है, सो सावधान कर देता हूं, सेहत के मामले में सावधानी जरूरी है। आज आपको संकटनाशन गणेश स्तोत्र का पाठ करना चाहिए। लकी अंक आपके लिए चार, लकी कलर मेहरून और शेयर मार्केट इत्यादि में निवेश करते हैं बिल्कुल नहीं। बात कन्या राशि की कर लेते हैं। कन्या राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। दिन का पूर्वार्ध बहुत बढ़िया है, केवल बढ़िया ही नहीं है, वरन धनागमन की स्थिति भी बन रही है। कुछ महत्वपूर्ण फैसला लेना चाहते हैं, बिल्कुल लीजिए। दिन के उत्तरार्ध में कुछ बड़े निर्णय लेने के लिए भी दिन बहुत बढ़िया है, लेकिन दिन के उत्तरार्ध में योजना बनाने के लिए दिन बहुत बढ़िया है। आने वाले दिनों के लिए योजना बनाइए। दिन के उत्तरार्ध में किसी जरूरी मित्र इत्यादि से, किसी ऐसे व्यक्ति से जिससे मुलाकात करके आपको फायदा मिलना था, वो काम आज पूरा करिए। या बैंकिंग इत्यादि से संबंधित कोई काम जो आपके रुके हुए थे, आज दिन के उत्तरार्ध में यानी 12 बजे के बाद उसे करिए। मित्र की सहायता से अगर नौकरी चली गई है तो करियर का सही समाधान आपको मिल जाएगा। और कहीं नौकरी के लिए इंटरव्यू इत्यादि आप देने वाले हैं तो सफलता मिलेगी, बिल्कुल तैयार होकर के जाइए। और व्यापारियों की अगर हम बात कर लेते हैं तो व्यापार में सफलता दिलाने वाला है आज का दिन। इनकम में वृद्धि दिखाई पड़ रही है, व्यापार में सफलता हर प्रकार से मिलती हुई दिखाई पड़ रही है। और कोई पूर्व से आ रही समस्या थी, यूं समझ लीजिए उसका हल हो जाएगा, समाधान आसानी से निकल आएगा। बाहर का भोजन बिल्कुल नहीं करना है, इस बात का ख्याल रखिएगा। दाम्पत्य जीवन सुखद रहेगा, संबंध मधुर होंगे और प्रेम संबंध में भी कहीं कोई दिक्कत नहीं। पूर्व से आ रही कोई समस्या इत्यादि थी, गलतफहमी हो गई थी, वो दूर करने के लिए आपको प्रयत्न करना होगा, स्थिति सामान्य हो जाएगी। हां, याद रखिए कि किसी प्रकार से तनाव उत्पन्न प्रेम संबंधों में आज मत होने दीजिएगा। विद्यार्थियों के लिए देखा जाए तो आलस्य और थकान से परेशान रहेंगे, मन पढ़ाई में आज बिल्कुल नहीं लगेगा। और सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो महत्वपूर्ण सुधार दिखाई पड़ रहा है, सेहत में कहीं कोई समस्या नहीं। अपने बच्चे को आज उपहार स्वरूप शिक्षा से संबंधित कोई वस्तु दीजिए। लकी अंक आपके लिए छह, लकी कलर हल्का लाइट ब्लू और शेयर मार्केट में निवेश करते हैं, कर सकते हैं। तुला की बात कर लेते हैं। तुला राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है।
सफलता भरा दिन है आज आपका, और मिला जुला करके देखा जाए तो कार्यस्थल पर बहुत अच्छा करने वाले हैं आप, और यही आपकी मेहनत, यही आपका अच्छा करना और बैलेंस करके अच्छा करना बॉस की नजर में आपको ले आएगा। फायदे की स्थिति बन रही है, इनकम बढ़ने वाली है आपकी। हो सकता है काम आपको एक्स्ट्रा करना पड़े, लेकिन लाभ की स्थिति बनी, स्थिति बनेगी। सोचे हुए काम आज पूर्ण हो जाएंगे। वहीं एक अच्छी खबर आपके लिए है कि अगर नौकरी चली गई थी तो हो सकता है उसी जगह पर आपको दोबारा बुलाया जाए अधिक वेतन देकर के, या कहीं और उससे अधिक वेतन वाली नौकरी आपको मिल जाएगी। नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन बहुत बढ़िया, कार्यस्थल पर है दिन अच्छा जाएगा। व्यापारियों के लिए भी दिन बहुत बढ़िया है। आपको व्यापार और परिवार दोनों में तालमेल बेहतर ढंग से बिठा लेना होगा, सब कुछ ठीक है। कार्यस्थल पर जरूरत पड़ने पर आपको अधिकारियों से सहयोग मिल जाएगा और जैसा मैंने कहा कोई अतिरिक्त जिम्मेवारी मिलेगी, इसके लिए तैयार रहिएगा, कोई आनाकानी नहीं। जितनी मेहनत करेंगे उसकी सफलता आपको, उतनी सफलता आपको मिलेगी। और व्यापारियों के लिए भी देखा जाए तो दिन बहुत बढ़िया है। पैसों से संबंधित कोई उलझा हुआ मामला है तो उस दिशा में आज काम करना शुरू करिए, रास्ता मिलना शुरू होगा। समस्या हल नहीं होगी, रास्ता मिलना शुरू होगा। आर्थिक तंगी से जूझ रहे थे तो यूं समझ लीजिए लाभ के रास्ते बनते दिखाई पड़ रहे हैं। कोई गैर कानूनी काम आज न करिएगा, न करने में किसी की मदद करिएगा। प्रेमी से आज थोड़ी बात विवाद की स्थिति दिखाई पड़ रही है, इसके चलते मानसिक कष्ट आपको होगा। दाम्पत्य जीवन सामान्य और विद्यार्थियों के लिए दिन बहुत बढ़िया है। मैनेजमेंट फील्ड के अगर आप विद्यार्थी हैं तो जबरदस्त परिणाम, सफलता जबरदस्त मिलने वाली है। और सेहत को लेकर के कोई चिंता मत करिए, दिन बहुत बढ़िया है, लापरवाही मत करिएगा, परंतु सेहत में कोई परेशानी नहीं। चीटी चींटियों को आज शक्कर डालिए, मीठा दाना डालिए। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर आपके लिए ब्राउन। और शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो मैं निवेश करने के लिए तो नहीं कहूंगा, लेकिन अगर आपको लगता है कि परिस्थिति ठीक ठाक है, आपको समझ में आ रहा है, आप लगा सकते हैं, लगाइएगा। वृश्चिक की बात कर लेते हैं। भाग्य आपके साथ है, आत्मविश्वास में वृद्धि है ही आपके अंदर। धन लाभ का कोई नया जरिया जो कि बहुत दिनों से आप ढूंढ रहे थे वो प्राप्त हो जाएगा। वहीं नौकरी के लिए प्रयासरत थे तो यूं समझ लीजिए आपको सफलता मिलेगी, या जिस जगह पर पहले नौकरी कर रहे थे वहीं पर आपको दोबारा बुला लिया जाए। कार्यस्थल पर है तो कोई भी काम जल्दबाजी में मत करिएगा और कोई भी काम बिना सोचे समझे मत करिएगा। अपने व्यवहार में आपको पूरी तरह से संतुलन बना करके रखना है। और व्यापारियों के लिए देखा जाए तो व्यापार आज बहुत बढ़िया चलने वाला है। व्यापार को लेकर के कोई चिंता नहीं, धन लाभ की स्थिति साफ साफ बनती हुई दिखाई पड़ रही है। कार्यस्थल पर अगर आप हैं तो क्रोध नहीं करना है आपको, इससे आप बच करके रहिए। दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनी रहेगी और प्रेम संबंध में पूरी तरह से मजबूती दिखाई पड़ रही है। और बात अगर हम विद्यार्थियों की कर लें तो मेहनत से सफलता मिलेगी। शारीरिक परेशानियां आज बनी रहने वाली है। सेहत को लेकर के आज आपको सावधान रहना है, विशेषकर पेट से संबंधित जो रोग हैं वो आपको परेशान कर सकते हैं। किसी मजबूर की मदद कर देना आज आपके हित में होगा। किसी मजबूर की मदद करिए। लकी अंक आपके लिए सात, लकी कलर आपके लिए काला। और शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो आज अवश्य करिएगा। धनुराशि, आज दिन बड़ा ही दिलचस्प है आपका। दिलचस्प क्यों? क्योंकि चाहे वो आप अपनी दिनचर्या में खुद से बदलाव लाएं या कार्यस्थल पर कुछ ना कुछ बदलाव लाया जाएगा।
आज अगर आप घर से बाहर हैं और समय मिलता है, क्योंकि जो लोग घर से बाहर हैं वो सीधा सीधा घर से तो मिल नहीं सकते हैं, पर अगर जरूरत पड़े तो घर के आसपास आना, घर वालों से मिल लेना, अवश्य ऐसा कर लीजिएगा। कार्यस्थल पर हैं तो पूरी तरह से ईमानदारी रखिए। जैसा मैंने कहा दिलचस्प है दिन, दिलचस्प इसलिए क्योंकि काम आज आप खूब करेंगे लेकिन परेशानियां भी उसी तरह से बनी रहेगी। एक हर काम में छोटी छोटी बाधा, हर काम में छोटी छोटी परेशानी, रिजल्ट सामने है या यूं कहें कि परेशानी का हल सामने है, लेकिन आप चाह करके भी उसका हल ढूंढ नहीं पाएंगे, तो इसके चलते आपको परेशानी होगी। संयम से काम लेना होगा, विवेक का सही इस्तेमाल करिए। शाम तक परिस्थितियों में आप बहुत हद तक बदलाव ले आएंगे और शाम तक जब आप दिन का आकलन करेंगे तो आपको लगेगा दिन ठीक बीता है। कोई स्थायी संपत्ति इत्यादि की बातचीत चल रही है कहीं, कोई जल्दबाजी नहीं करनी, ऐसा कोई निर्णय इत्यादि लेना है आज तो बिल्कुल नहीं। और व्यापारियों के लिए देखा जाए तो दिन बहुत अच्छा दिखाई नहीं पड़ता। कोई नया व्यापार इत्यादि शुरू करना चाहते हैं, बिल्कुल नहीं, अभी रुकिए। बिना सोचे समझे कोई बात किसी से कह देना और कोई गंभीर विषय, कोई गुप्त बात किसी से शेयर करना आज बिल्कुल ठीक नहीं। कार्यस्थल पर है तो किसी की चुगली मत करिएगा। जीवन साथी से आज आपको मदद मिलने वाला है। प्रेम संबंध के लिए दिन अच्छा है, थोड़ी नोकझोंक होगी। और विद्यार्थियों की अगर हम बात कर लें तो मेहनत थोड़ी ज्यादा दिखाई पड़ रही है और उसके अनुपात में सफलता कम मिलती हुई दिखाई पड़ रही है। सेहत की हम बात कर लें तो कमर के नीचे के अंगों में थोड़ी परेशानी हो सकती है, दर्द इत्यादि की शिकायत बढ़ सकती है, जरा सावधान रहिएगा। आज मां का आशीर्वाद लेना बहुत जरूरी है। कोई भी काम प्रारंभ करिए, मां का आशीर्वाद अवश्य लीजिए। नया काम तो प्रारंभ करना नहीं, जो नित्य के काम है वो करने से पहले मां का आशीर्वाद ले लेना है। लकी अंक चार, लकी कलर आपके लिए लाल। और शेयर मार्केट में निवेश करते हैं नहीं करना है। बात मकर की कर लेते हैं। मकर राशि के जातकों के लिए क्या लेकर के आ रहा है दिन, जो भी काम करना है पहले यूं समझ लीजिए कि बेड से उठते ही आज पूरे दिन की योजना बनाइए, लिस्ट बना लेनी है। जरूरत पड़ने पर आज आपको आपके पार्टनर का सहयोग यानी जीवन साथी का सहयोग, आपके अपनों का सहयोग आपको मिलता चला जाएगा। सारे काम समय से पहले ही पूर्ण हो जाएंगे। पैसों के मामले में अगर कोई बड़ा कदम उठाना चाहते हैं, पहले परिस्थितियों को जांच लीजिएगा, समझ लीजिएगा और तब कदम उठाइएगा। भाग्य वैसे आपके साथ है, कोई दिक्कत नहीं है। नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन बढ़िया है, कार्यस्थल पर काम थोड़ा ज्यादा होगा और जिन लोगों की नौकरी चली गई है उनको आज विशेष रूप से प्रयत्न करना चाहिए। आज आपके दिमाग में कोई ना कोई व्यापार से संबंधित विचारधारा चलती रहेगी। व्यापार इत्यादि को लेकर के आज आपका मन चलता रहेगा, कुछ व्यापार में करने का मन चलता रहेगा। बढ़िया है, अगर आपको समझ में आ रहा है व्यापार अवश्य करिए। तो वहीं व्यापारियों को आज फायदा देने वाला है दिन। कोई नई डील होने वाली है, बड़ी डील होने वाली है जिससे आपको फायदा मिलेगा। और पूर्व में आपने किसी से ऋण इत्यादि लिया था तो उस ऋण के मामले में मुक्ति मिलने से संबंधित स्थिति बनती दिखाई पड़ रही है, या यूं कहें कि ऋण से मुक्ति मिलने की संभावना बढ़ेगी। किसी से कोई बड़ा वादा नहीं करना है। जीवन साथी से आपको सहयोग मिलेगा और प्रेम संबंध के लिए दिन बहुत बढ़िया। और विद्यार्थियों के लिए अगर देखा जाए तो समय सामान्यतः बिल्कुल ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है। पढ़ाई में आज मन लगाइए। हनुमान चालीसा का पाठ आज अवश्य करिएगा, तीन बार कर लीजिएगा तो ज्यादा अच्छा होगा। लकी अंक आपके लिए आज सात है और लकी कलर आपके लिए आज पिंक है।
शेयर मार्केट में भी निवेश करना चाहते हैं, कर सकते हैं। कुंभ की बात कर लेते हैं, कोई बड़ा निर्णय अगर करने वाले हैं तो निर्णय पर पहले शांति से आपको एक बार विचार कर लेना है और केवल विचार नहीं करना, हो सके तो किसी करीबी मित्र से, किसी अपने से खुल करके एक बार बातचीत कर लेना है। तनाव, समस्या, इससे आपको मुक्ति मिलेगी। और तनाव बेहद बेवजह तनाव मत पालिए, समस्या का हल निकल आएगा। निसंदेह आज दिन बहुत अच्छा नहीं है। सोचे हुए काम पूरे होने में बाधा उत्पन्न होगी, परेशानी आएगी। तो ही नौकरी पेशा लोगों के लिए देखा जाए तो कार्यस्थल पर कोई ना कोई ऐसी जिम्मेवारी आपको दे दी जाएगी जिसको प्रोजेक्ट ऐसा दे दिया जाएगा जिसको पूरा करने में आपको मुश्किलें आएंगी, या यूं समझे कि अतिरिक्त जिम्मेवारी आपके ऊपर बढ़ने वाली है। हालांकि लाभ की स्थिति बनती हुई दिखाई पड़ रही है, लाभ के मामले में कहीं कोई दिक्कत नहीं दिख रही है। विशेष करके बात यह मैं व्यापारियों के लिए कहूंगा। तो वहीं नौकरी के लिए अगर आप प्रयासरत हैं तो आज भी आपको निराशा और हताशा ही आपके हाथ लगने वाली है। तो मिला जुला करके व्यापारियों के लिए दिन ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है। व्यापार को लेकर के अगर कोई यात्रा इत्यादि करनी है तो प्रयत्न यही करना है, न करिए। जल्दबाजी में कोई फैसला बिल्कुल मत करिएगा और जीवन साथ साथी के स्वास्थ्य की चिंता आज बनी रहेगी। प्रेमी का मिजाज बिल्कुल ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं, प्रेम संबंध के लिए दिन ठीक और विद्यार्थियों के लिए समय बहुत अच्छा है, सहयोग मिलता रहेगा। आगे बढ़िए। रक्त से संबंधित विकार विकार से अगर आप परेशान हैं तो यह परेशानी बढ़ सकती है, जरा अपना ख्याल रखिएगा। और आज मंदिर में दूध का दान करिए। लकी अंक आपके लिए पांच, लकी कलर सफेद और शेयर मार्केट में निवेश नहीं करना है। मीन की बात कर लेते हैं। मीन राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? संतान की ओर से कोई खुशखबरी, धन लाभ की स्थिति बन रही है, भाग्य भी आपके साथ है। मिला जुला करके देखा जाए तो हर तरह से दिन बहुत बढ़िया है। कार्यक्षेत्र में आप अपनी महत्वाकांक्षा को पूरी तरह से पूर्ण कर सकते हैं, हर संभव कोशिश करिए, आपको आज वाहवाही भी मिलेगी, सफलता भी मिलेगी, अतिरिक्त जिम्मेवारी और धन लाभ की स्थिति भी बन रही है। कार्यस्थल पर वातावरण बिल्कुल सुखद रहने वाला है, साथ के लोगों का सहयोग प्राप्त हो जाएगा। और वहीं जो लोग नौकरी खो चुके हैं उनको आज विशेष प्रयत्न करना चाहिए, अन्यथा हो सके तो शेयर मार्केट इत्यादि में जानकारी लेना शुरू कर दीजिए, कैसे यहां पर पैसा इन्वेस्ट किया जाता है। बढ़िया है, इस दिन लाभ मिलेगा इसका। और साझेदारी में अगर आप व्यापार करते हैं तो फायदा जबरदस्त दिखाई पड़ रहा है। जरूरत से ज्यादा बोलना और जरूरत से ज्यादा प्रदर्शन करना आज आपको मुश्किल में डालेगा। कोई गैर कानूनी काम मत करिएगा। प्रेमी के मन की बात बिना कहे आप समझ लेंगे। दाम्पत्य जीवन में मधुरता बढ़ेगी और प्रतियोगी कोई परीक्षा इत्यादि देने वाले हैं, आपको सफलता मिलेगी। यानी विद्यार्थियों के लिए दिन बढ़िया, खूब मेहनत करिए और आगे बढ़िए। सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो पेट से में दर्द इत्यादि की शिकायत, पेट से संबंधित शिकायत, एसिडिटी की शिकायत इत्यादि हो सकती है। आज किसी गरीब मजबूर को या मजदूर वर्ग का कोई व्यक्ति हो उसको कुछ धन दान दीजिए। लकी अंक आपके लिए नौ, लकी कलर आपके लिए नीला और शेयर मार्केट में निवेश करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो प्रिय दर्शकों, यह था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।